Hello everyone, welcome to SK tutorial. आज के इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं NFL यानी कि नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड में जो नोटिफिकेशंस रिलीज की गई है Non-Executive Post के लिए, जिसमें Store Assistant के पोस्ट के लिए भी वैकेंसीज को रिलीज की गई है, जिसके लिए अलग अलग एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं। चाहे आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड साइंस का है, आर्ट्स का है या फिर कॉमर्स का है, आप लोग इस पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया है तो अच्छी बात है, और नहीं किया है और करना चाहते हैं तो आप लोग जो है NFL के ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशंस को डाउनलोड करके पहले अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसके बाद बेसिकली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस सफर की शुरुआत करते हैं। इसमें मैं बातें करने वाला हूं डिटेल में NFL store assistant post के लिए Previous Year Question Paper को और इसके सॉल्यूशन को भी आज के इस एपिसोड में डिटेल में हम लोग देखेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं जब भी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के बारे में बातें करता हूं तो उस वीडियोस में मैं बोलता हूं कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस या फिर किसी भी एग्जामिनेशंस का अगर आप प्रिपरेशंस करते हैं तो उसके लिए दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। पहला Previous Year Question Paper और दूसरा सिलेबस है। अगर ये दोनों चीजें आपके स्टडी टेबल पे हो तो ये बेसिकली गाड़ी के हेडलाइट के तरह काम करता है, यानी कि आपको रास्ता क्लियर साफ साफ दिखाई पड़ता है। उसी तरह से यहाँ पर प्रिपरेशंस में भी अगर आपके पास सिलेबस और Previous Year Question Paper हो तो आपको प्रिपरेशन के लिए बेसिकली रास्ता पूरा क्लियर साफ साफ दिखाई पड़ता है कि आपको क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है और कौन से टॉपिक को कितने वैल्यू देकर के कितने डेप्थ में पढ़ना है, किस तरह से पढ़ना है, ये सभी चीजों का आइडिया आपको Previous Year Question Paper से और सिलेबस से लगता है। और क्या क्या चीजें पढ़नी है ये सिलेबस बताता है, और कितने डेप्थ में और किस तरह से पढ़नी है ये पीवाईक्यू बताता है। इसीलिए पीवाईक्यू जो होता है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी के लिए। तो दोस्तों, ऐसे में बेसिकली जब भी आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे NFL store assistant PYQ तो इसका शॉर्टेज देखने को मिलता है हर एक जगह, चाहे आप गूगल सर्च करें या फिर यूट्यूब पे सर्च करें वहां पर। तो हमने सोचा कि हम लोगों के पास Previous Year Question Paper है तो बेसिकली आप सभी का मदद होनी चाहिए, और बहुत सारे बच्चे लोग रिक्वेस्ट भी कर रहे थे। तो चलिए आज के इस एपिसोड में हम लोग देखते हैं previous year question paper with इसके सॉल्यूशंस को, ताकि आप सभी का प्रिपरेशंस में हेल्प हो सके। दोस्तों, ये जो पीडीएफ है पीवाईक्यू का, ये बेसिकली बनाया गया है पेड बैच वाले कैंडिडेट के लिए, क्योंकि ये free of cost easy way में अवेलेबल नहीं है, आप कहीं पर भी नहीं सर्च कर पाएंगे इजी वे में। तो बेसिकली अगर आप लोग भी चाहते हैं लेने के लिए इस पीवाईक्यू को और साथ ही साथ है हमारे बैच में ज्वाइन होकर के अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए Store Assistant पोस्ट के लिए, तो आप लोग सिंपल में गूगल प्ले स्टोर से SK TUTORIAL App को डाउनलोड करके हमारे बैच में इनरोलमेंट लेकर के प्रिपरेशंस को अच्छे से कर सकते हैं। Store Assistant पोस्ट के लिए पूरा कंप्लीट बैच बनाई गई है सेपरेट, और उसमें आपको टेन सैंपल पेपर मिलेंगे, वीडियो कंटेंट मिलेंगे, तो पूरा कवरेज ऑफ सिलेबस रहेगा, टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों चीजें सब कुछ उसमें मिलने वाला है डिटेल में। तो चलिए हम लोग सीधा मूव करते हैं। यहाँ पर Previous Year Question Paper का जो बुकलेट है हम लोगों के पास, जो कि आप लोग यहाँ पर देखेंगे, और इससे आप लोग बेसिकली आइडिया लगा पाएंगे। तो ये है बेसिकली हमारे और हमारी टीम के द्वारा बनाया गया बेसिकली ये भी इसका काम चल रहा है अभी, और इसमें बेसिकली बहुत कुछ देखने को मिलेंगे आप सभी को सरप्राइज, जो कि बैच के अंदर में बे-, बे-, के बच्चों के लिए बेसिकली बनाया जा रहा है, ठीक है। और मतलब मैं चाहता हूं कि जो भी बच्चे हमारे पास किसी ना किसी आशा के साथ, उम्मीद के साथ ज्वाइन होते हैं, उस आशा पर मैं खड़े उतर सकूं आप सभी का। और मेरा ये ऑलवेज मकसद रहता है कि पढ़ाऊं वही जो हो आपके एग्जामिनेशंस के लिए सही, एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट को देना डेफिनेटली मेरा पहला प्रायोरिटी रहता है ऑलवेज से, और बेसिकली ये जनरली मैं कोशिश करता हूँ। खैर दोस्तों, हम लोग जो यहाँ पर Previous Year Question Paper देखने वाले हैं, आप सभी को बता देता हूँ कि ये जो फॉर्मेट है Previous Year Question Paper का, वो हमने टॉपिक वाइज को सेट करवा दिया है। यानी कि जैसे कि फर्टिलाइजर्स बेसिक्स से जितने क्वेश्चंस पूछे गए थे पास्ट ईयर में, वो सभी को एक जगह हमने डलवा दिया है। इसके बाद अगला टॉपिक आता है, जैसे कि हम लोग बात करें यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की, तो basically inventory and warehouse management topic है, उसमें से उसको इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं पास्ट ईयर में, उसको हमने एक जगह डलवा दिया है। इसी तरह से तीसरा टॉपिक की अगर मैं बातें करूं तो तीसरा टॉपिक है general knowledge of fertilizers and chemicals related जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसको हमने अलग जगह पे डलवा दिया है। तो इस तरह से हमने टॉपिक वाइज जो है अरेंज कर दिया है पीवाईक्यू को, ताकि ईजी वे में आप समझ सकें, ठीक है। तो चलिए आते हैं to the point, question number one से हम लोग सफर की शुरुआत करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पहला है दोस्तों, फर्टिलाइजर्स बेसिक से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसे Store Assistant के लिए अलग से सिलेबस है, उसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियोस को बनाई है, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो वो बेसिकली हमारे चैनल पे जाकर के देख सकते हैं, या फिर आप लिखेंगे store assistant syllabus, NFL store assistant syllabus by SK tutorial by Saurabh sir, तो I think आ जाएगा गूगल यूट्यूब पे सर्च करने के बाद। तो चलिए देखते हैं, पहला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है which fertilizer contains the highest nitrogen content, यानी कि इनमें से कौन सा फर्टिलाइजर है जिसमें कि हाईएस्ट नाइट्रोजन कंटेंट पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है अमोनियम नाइट्रेट, बी है यूरिया और सी है पोटेशियम क्लोराइड और डी है कैल्शियम नाइट्रेट। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यूरिया, ठीक है, क्या होगा? यूरिया। अगला क्वेश्चन है which of the following is a slow release nitrogen fertilizers. तो इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं ammonium sulphate, calcium nitrate, urea और आ, सल्फर कोटेड यूरिया। तो इसका सही उत्तर होगा सल्फर कोटेड यूरिया, जो इसका सही उत्तर होगा। इसी के साथ दोस्तों देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which nutrient helps in root development, यानी कि कौन से न्यूट्रिएंट्स जो होता है वो बेसिकली रूट डेवलपमेंट में हेल्प करता है? तो ऑप्शन है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम और कैल्शियम। तो इसका सही उत्तर होगा बेसिकली फास्फोरस है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which type of fertiliser is commonly used for acidic soil. Acidic soil में कौन से टाइप के फर्टिलाइजर्स का यूज किया जाता है? Lime, urea, ammonium nitrate, potash. तो इसका राइट राइट उत्तर जो होगा, मतलब राइट आंसर जो होगा वो होगा लाइम। अगला क्वेश्चन है, which is the primary function of nitrogen in plants. Plants में प्राइमरी फंक्शंस क्या होता है नाइट्रोजन का, ठीक है। तो यहां पर root development, flowering, leaf growth या सीड फॉर्मेशन, राइट आंसर होगा लीफ ग्रोथ है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a source of potassium in fertilizers, यानी कि कौन जो है इनमें से सोर्स है पोटेशियम इन फर्टिलाइजर्स का, यूरिया, सुपर फॉस्फेट और पोटास और जिप्सम। सही उत्तर होगा इसका पोटास। अगला क्वेश्चन है, डीएपी स्टैंड्स फॉर, जो डीएपी होता है वो क्या स्टैंड्स होता है, इसका मतलब है तो होता है डायमोनियम फॉस्फेट होता है। डीएपी बेसिकली यूरिया जिस तरह से होता है उसी तरह से डीएपी भी एक प्रकार का खाद है, ठीक है, फर्टिलाइजर्स है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट है question, which micronutrients is essential for chlorophyll synthesis, यानी कि कौन सा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो है वो क्लोरोफिल सिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, यानी कि एसेंशियल होता है मैग्नीशियम, कैल्शियम, आयरन, जिंक। तो इसका राइट आंसर आंसर होगा आयरन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which of these is a neutral या नेचुरल फर्टिलाइजर्स, इसमें से कौन जो है वो नेचुरल फर्टिलाइजर्स है। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है यूरिया, काउ मैन्योर या फिर अमोनियम नाइट्रेट, और सिंपल सी बात है गाय का जो गोबर होता है उसका जो खाद होता है वो एक नेचुरल फर्टिलाइजर्स की तरह काम होता है। तो काउ मैन्योर यहाँ पे लिखा हुआ है, काउ डंग भी हो सकता है ऑप्शंस में रहे कभी आप लोग के समय में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, which fertilizer is commonly used to correct sulphur deficiency, कौन से फर्टिलाइजर्स को यूज किया जाता है सल्फर डिफिशियंसी को um, क्या करने के लिए, करेक्ट सही करने के लिए, यूरिया, जिप्सम, पोटास, लाइम, जिसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जिप्सम। इसी के साथ नेक्स्ट टॉपिक अब आता है इन्वेंट्री एंड वेयरहाउस मैनेजमेंट। देखिए दोस्तों ये जो बुकलेट है इसका अभी काम चल ही रहा है और ये पीडीएफ जो है हालांकि अपलोड हो जाएगी बहुत जल्द ही, तो ऐप पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली जो है ना यहाँ पर टॉपिक वाइज जैसे कि अभी हमने देखा बेसिक्स ऑफ फर्टिलाइजर्स है, तो इससे ऐसा तो नहीं है दस ही क्वेश्चन अभी तक में पूछे गए होंगे, जितने भी पास्ट ईयर में एग्जामिनेशन हुए हैं तो सभी के कलेक्शंस हैं, हम लोग कलेक्ट कर रहे हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस होगा उस टॉपिक से रिलेटेड उस सभी को एक जगह मैं अरेंज कर दूंगा, चाहे वो दस हो या पंद्रह हो, जितना भी हो, इससे ज़्यादा नहीं होगा, बहुत में भी मतलब बीस बीस पच्चीस के अंदर ही रहेगा एक एक टॉपिक वाइज क्वेश्चन जो है पीवाईक्यू का, अगर मैं अच्छे से ढूंढूं तो, ठीक है। क्योंकि एक टॉपिक से जनरली क्वेश्चंस दो तीन क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन या किसी किसी टॉपिक से सात आठ क्वेश्चन भी देखने को मिल जाता है, इसीलिए। और दूसरा जो यहाँ टॉपिक है inventory and warehouse management से रिलेटेड, हालांकि इस टॉपिक का और या, या इस पोस्ट के लिए प्रिपरेशंस करना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता है, क्योंकि इसका सिलेबस जो है वो थोड़ा थियोरेटिकल ज़्यादा है, मतलब पढ़ करके समझ लेंगे तो हो जाएगा, लेकिन खाली पढ़ करके समझेंगे यानी कि आर्ट्स सब्जेक्ट जैसा है, जैसे हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ते हैं ना उसी तरह से ये समझने जैसा है। जब तक कि आप एमसीक्यू क्वेश्चन को प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि क्वेश्चन किस तरह से एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। इसीलिए दोस्तों मैं एक बुकलेट तो आपको देने वाला हूँ पीवाईक्यू वाला, और जो रिमेनिंग होंगे दस और देने वाला हूं सैंपल पेपर, यानी कि टॉपिक वाइज सैंपल पेपर देने वाला हूं, यानी टॉपिक वाइज एमसीक्यू क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करने के लिए सीट देने वाला हूं, जो कि आप लोग सॉल्व करेंगे बैच के अंदर में। भले क्लासेस पेड बैच में थोड़ा सा वीडियो लेक्चर वाली क्लासेस कम हो जाए, लेकिन प्रैक्टिस सेट क्वेश्चंस को ज्यादा देने वाला हूं, क्योंकि ये थ्योरेटिकल टॉपिक है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है। खुद से भी कोई आदमी बढ़िया से पढ़ करके कॉन्टेंट उसको मिले तो रीडिंग मार करके भैया एग्जामिनेशन को पास कर सकता है। तो इसीलिए कंटेंट तो दूंगा ही, वीडियो लेक्चर्स भी आपको मिलेंगे ही, लेकिन एक्स्ट्रा चीज ज़्यादा फोकस करने वाला हूं मैं आप सभी को ज़्यादा क्वेश्चन सैंपल पेपर प्रोवाइड करने में, ठीक है। तो इस इसका मैं ध्यान रखूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और जिनको भी चाहिए बेसिकली ये चीज़ें, तो आप लोग सिंपल में गूगल प्ले स्टोर से SK TUTORIAL App को डाउनलोड करके हमारे बैच में इनरोलमेंट लेकर के अच्छे से प्रिपरेशन को कर सकते हैं, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में बताया है। और अगर आपको किसी भी तरह का Admission Helpline चाहिए, किसी भी तरह का जानकारी चाहिए, तो आप लोग हमारे Admission Helpline Number पर कॉल करके जानकारी भी ले सकते हैं। हमारी टीम आपको अच्छे से समझा देगी, गाइड कर देगी जो भी क्वेश्चंस को आप लोग पूछेंगे, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा Admission Helpline Number है, उसको चेक कर सकते हैं और उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे inventory and warehouse management topic से क्वेश्चन है फीफो स्टैंड्स फॉर। फीफो का मतलब होता है बेसिकली इन्वेंट्री और वेयर हाउस मैनेजमेंट का जब बात करते हैं, यहाँ पर फीफो का मतलब होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब फर्स्ट इन फर्स्ट आउट ऐसे करके। अगला क्वेश्चन है in inventory management what does EOQ stands for. तो यहां पे होता है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। रियल मतलब क्या होता है? इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, यानी ऑप्शन नंबर जो होगा इसका बी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ अगला क्वेश्चन है what is the main purpose of inventory control. Inventory control का मेन पर्पस क्या होता है? तो इंक्रीज इन्वेंट्री या फिर रिड्यूस कॉस्ट या इंक्रीज वेयर हाउस स्पेस या डिक्रीज ऑर्डर फ्रीक्वेंसी। तो राइट आंसर होगा option number B, reduce cost. अगला क्वेश्चन है which system is used to keep track of stock level in real time. तो इसका राइट आंसर होगा option number B, perpetual inventory system. अगला क्वेश्चन है दोस्तों what does S K U stands for. S K U क्या होता है इसका full form? Stock keeping unit होता है। क्या होता है इसका full form? Stock keeping unit होता है, ठीक है। अब देखिए which of these is a warehouse document used for goods received. तो यहां पर ऑप्शन नंबर बी जो होगा राइट आंसर होगा गुड रिसिप्ट नोट। अगला क्वेश्चन है cycle containing cycle cycle counting is a method of. अब ये किस कौन सा मेथड है? Periodically counting period of inventory, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला क्वेश्चन है in warehousing LIFO stands for. अभी हम लोग जस्ट पहले फीफो सिस्टम के बारे में पढ़े थे, अभी है लीफो स्टैंड्स फॉर। लीफो का मतलब होता है क्या? Last in first out, last in first out, याद रखना ये सब चीजें। देखिए जो NFL का Store Assistant का एग्जामिनेशन होता है, इसमें हालांकि क्वेश्चन डायरेक्टली रिपीट तो नहीं होते हैं, लेकिन लगभग मिलता जुलता क्वेश्चंस तो देखने को मिल ही जाता है एग्जामिनेशंस में। डायरेक्टली रिपीट क्वेश्चंस बहुत रेयर देखने को मिलता है, नहीं के बराबर है, ठीक है, लेकिन मिलता जुलता क्वेश्चंस थोड़ा बहुत उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिल जाता है, इसलिए पीवाईक्यू करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगला क्वेश्चन है which type of shelving is commonly used in warehouses. तो राइट आंसर होगा option number B, racking racking.
What is the primary function of a safety stock? Safety stock stock का क्या प्राइमरी फंक्शन है? ऑप्शन नंबर बी है act as a buffer to prevent stock nuts है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने 10 क्वेश्चन को देखा वेयर हाउस से रिलेटेड, वेयर हाउस मैनेजमेंट से रिलेटेड। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है general knowledge of fertilizers and chemical based questions भी पूछे जाते हैं। फिर स्टोर कीपर और बेसिकली उसके फंक्शन मैनेजमेंट से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बहुत सारे टॉपिक्स हैं आपको Store Assistant में जो कि बेसिकली वहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन का लेवल बहुत ज़्यादा अप नहीं रहता है, बहुत टफ नहीं रहता है। आपको अगर बेसिक क्लियरिटी है, एक बार आपने पढ़ा है या फिर एक बार आपने वीडियोस को देखा है तो आप लोग इजी वे में क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे एग्जामिनेशंस में। ठीक है दोस्तों, तो मेरे ख्याल से देर ना करें, अगर आपको प्रिपरेशंस करनी है अच्छे से, सीरियस एस्पिरेंट हैं आप, तो आपको डेफिनेटली बैच में ज्वाइन होकर के अच्छे से प्रिपरेशंस अगर इच्छा है तो कर सकते हैं, अदरवाइज सेल्फ स्टडी या वीडियोस देख करके भी प्रिपरेशंस कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे अगला क्वेश्चन जो है general knowledge of fertilization chemical के बेस्ड पे, what element is most commonly associated with acidifying soil? तो यहाँ पर सल्फर को यूज किया जाता है मोस्ट कॉमनली। अगला क्वेश्चन है which fertilizer is made from animal bones? कौन सा फर्टिलाइजर जो होता है वो एनिमल बोन से बना हुआ होता है, तो bone meal, option number B. अगला क्वेश्चन है पोटास हेल्प्स इन, पोटास जो होता है वो किस चीज में हेल्प करता है? तो fruit quality and disease resistance में, यानी कि फ्रूट के क्वालिटी को इंप्रूव करने में और प्लांट में किसी भी तरह का डिजीज जो होगा या फिर कीड़े मकोड़े सब जो लग जाते हैं वो सब चीज़ों से उसको प्रिवेंट करने में, यानी कि डिजीज रेजिस्टेंस होता है। ठीक है, रोग प्रतिरोध करता है। ठीक है, nitrogen in the soil is primarily available to plant in the form of, nitrogen जो होता है सॉइल में वो प्राइमरीली अवेलेबल जो होता है plant in the form of, किस फॉर्म में होता है? तो नाइट्रेट्स के फॉर्म में होता है। अगला क्वेश्चन है what does the acronym NPK stands for in the fertilizers? तो क्या होता है इसका राइट आंसर होगा option number B, nitrogen, phosphorus and potassium. अगला क्वेश्चन है what is the what is an example of an organic fertilizers? Organic fertilizers कौन सा एग्जांपल है यहाँ पे? तो बेसिकली इसका सही आंसर होगा option number A, bone meal. अगला क्वेश्चन है which nutrients deficiency causes yellowing of leaves, यानी कि प्लांट का जो uh, जो पौधों का जो पत्ता बेसिकली पीला होने लगता है, इसका क्या मेन बेसिकली कारण रहता है? तो नाइट्रोजन होता है मेन कारण, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है to reduce soil pH a farmer might be, तो यहाँ पर क्या होता है रिड्यूस द सॉइल पीएच, यानी कि मिट्टी का अगर पीएच को कम करना है तो फार्मर किसको यूज करेगा? तो सल्फर को यूज करेगा सॉइल में डाल करके। ठीक है, अगला क्वेश्चन है urea is primarily used as a source of, urea जो है यूज कहते हैं प्राइमरी सोर्स ऑफ नाइट्रोजन के रूप में। अगला क्वेश्चन है और इस एपिसोड का लास्ट क्वेश्चन है which type of fertilizer can be harmful to plants if over used due to high salt content? तो नाइट्रेट बेस्ड फर्टिलाइजर जो होता है वो ज़्यादा यूज करने के बाद क्या होता है बेसिकली यहाँ पे हार्मफुल होता है प्लांट के लिए अगर ज़्यादा उसको यूज किया जाए तो। ठीक है दोस्तों, ये तो आपको थर्टी एमसीक्यू क्वेश्चंस हमने दिखाया जो Previous Year Question Paper में पूछे गए थे, और ये तो हमने कुछ तीन टॉपिक को हमने से रिलेटेड क्वेश्चंस को दिखाया। इस तरह के और भी टॉपिक हैं, स्टोर कीपिंग, मैनेजमेंट फंक्शंस, और भी बहुत सारे टॉपिक हैं। अगर मैं बात करूं इन शॉर्ट, मैंने बेसिकली प्रिंट करके रखा है आप सभी के लिए। अगर बेसिकली मैं बताऊं यहाँ पे तो types of store, centralised versus decentralised, material handling technique, inventory management technique, जो कि हल्का फुल्का यहाँ पर मैंने क्वेश्चन भी दिखाया, stock levels, reorder level, minimum level, maximum level, ये सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बेसिकली पढ़ने वाले हैं। और कुछ कुछ क्वेश्चन कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर एक चीज़ों को मैं ईच एंड एवरीथिंग मतलब आप सभी के साथ मतलब शेयर करने वाला हूँ हर एक चीज़ों को, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर यूट्यूब पे क्यों नहीं फ्री में कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, क्वालिटी कंटेंट चाहिए ना, तो उसके लिए फिर काम करना पड़ता है, ठीक है। मतलब ऐसे ही सीधा बात हम लोग बेसिकली नहीं आ जाते हैं कुछ भी लेकर के, है ना। उसके पीछे रिसर्च होती है। जैसे ये ही बना हुआ है तो इसके पीछे भी रिसर्च है, इसके पीछे भी मेहनत है, टाइपिंग है जो टाइपिस्ट किए हैं, है ना। तो सभी लोग मेहनत करते हैं और मेहनत करते हैं तो उसका फल जो है यूट्यूब पे सिर्फ क्लासेस देने से नहीं मिलता है। यूट्यूब पे अगर आप लोगों को सिर्फ जानकारी देता हूं और इस जानकारी के थ्रू अगर आप लोग बैच में जाके इनरोलमेंट लेते हैं तो वहां पर अगर आप लोग जो पेमेंट करते हैं तो वो जब आता है तो वो थोड़ा बहुत हम लोगों के लिए फ्रूटफुल होता है और सभी का बेसिकली मैनेजमेंट ठीक ठाक से चल पाता है। तो फ्री में यूट्यूब पे मतलब थोड़ा बहुत चल सकता है, लेकिन पूरा फुल्ली फ्री करने की स्थिति में अभी हम लोग उस स्थिति में नहीं पहुंचे हैं कि SK TUTORIAL का टर्नओवर जो है ना मतलब करोड़ों में है, ऐसा भी नहीं पहुंचा है, ठीक है। जब होगा तो उस सिचुएशंस में सोचेंगे कि क्या करना चाहिए, फ्री बैच लॉन्च करना चाहिए नहीं करना चाहिए उस सिचुएशंस में। लेकिन अभी क्या है, अभी बेसिकली अभी आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, तो हर एक सिचुएशंस में आप लोग जो है बेसिकली चीज़ों को समझिए, सिर्फ फ्री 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 अपना प्रॉफिट को मत देखिए, थोड़ा बहुत सामने वाले की भी चीज़ों को समझेंगे तो आपको बेसिकली आसानी होगी, दुख नहीं होगी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों सभी चीज़ों को समझ गए होंगे। तो इसी विचार के साथ बेसिकली रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। किसी भी तरह का डाउट, क्वेश्चन, कंफ्यूजन है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। किसी भी प्रकार का सजेशन है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, ठीक है। हमारी टीम आपके कॉमेंट को पढ़ते रहती है, जैसा जरूरत समझेगी आप सभी को रिप्लाई दे देगी। अगर कोई कॉमेंट अच्छा लगेगा उसको बेसिकली लाइक कर देगी, ठीक है। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में बहुत ही अच्छे से आ, प्यार से और एक नई टॉपिक के साथ, नए कॉन्सेप्ट के साथ, जिसमें हम लोग कुछ नया सीख रहे होंगे, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर वीडियोस की नोटिफिकेशंस को पाने के लिए। और अगर आप प्रिपरेशंस करना चाहते हैं अच्छे से तो सिंपल में गूगल प्ले स्टोर से SK TUTORIAL App को डाउनलोड करना है, बैच में इनरोलमेंट लेनी है और अच्छे से प्रिपरेशंस करनी है। टेन सैंपल पेपर मिलेंगे ही, Previous Year Question Paper मिलेंगे ही, टॉपिक के सभी टॉपिक के और कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे ही, कंप्लीट सिलेबस को पढ़ाए जाएंगे ही। तो फिर दिक्कत क्या है, सोचना क्या है। अगर फॉर्म को फिलअप कर ही दिए हैं तो प्रिपरेशन शुरू करते हैं, क्या मिलते हैं बैच में। चलिए ठीक है, thank you so much. अगले एपिसोड में मिलेंगे सीधा SK TUTORIAL App पर बैच में। नमस्कार।